नमस्कार किसान भाइयों, स्वागत है आपका चैनल agri akash पे। किसान भाइयों, फरवरी का महीना आ गया है और अगर आप फरवरी के महीने में एक एकड़ karela ki kheti कर देते हैं तो तीन से साढ़े तीन महीने के अंदर बहुत ही आसानी से आप ढाई से तीन लाख रुपए कमा सकते हैं। इस वीडियो में आपको karela ki kheti की संपूर्ण जानकारी मिलने वाली है, जैसे karela ki kheti कौन सी मिट्टी में करें, खेत कैसे तैयार करें, कौन सी किस्में लगाएं, बीज को कैसे उपचारित करें, बुआई का सही तरीका क्या है, खाद और स्प्रे कौन सा यूज करें, सिंचाई कैसे करें, खरपतवार कैसे निकालें, कौन से रोग आते हैं कैसे उससे निपटें, कौन से कीट लगते हैं उससे कैसे निपटें। पूरी जानकारी सही विधि से समझने के लिए इस वीडियो को आप पूरा देखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं चैनल को भी सब्सक्राइब कर दीजिएगा, साथ ही वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं। karela ki kheti लगभग हर तरह की मिट्टियों में की जाती है। अच्छे उत्पादन के लिए हमें जो karela ki kheti है वो रेतीली दोमट मिट्टी में करनी चाहिए। अगर मिट्टी का पीएच मान साढ़े छः से लेकर के साढ़े सात के बीच का है तो लगभग आप हर तरह की मिट्टियों में karela ki kheti कर सकते हैं। खेत की तैयारी के लिए सबसे पहले किसान भाइयों हमें एक सद्दू जुताई करनी है, खरपतवार निकाल लेने हैं, उसके बाद सौ से डेढ़ सौ कुंटल सड़ी हुई गोबर की खाद डाल देना है, फिर से दो तीन जुताई करनी है। जब आपकी मिट्टी भुरभुरी हो जाए तब उसमें क्यारी या बेड बना सकते हैं। अब आपका जो खेत है वो बुआई के लिए तैयार हो गया है। अब बात आती है कौन सी किस्में लगाएं। देखिए यहाँ पे मैं आपको पांच हाइब्रिड किस्में बताने वाला हूँ। इनमें से जो किस्म आपको अच्छी लगे मुझे कमेंट जरूर कीजिएगा। पहली जो किसान भैया वैरायटी है वो है सिजेंटा की अस्मिता। इसकी जो पहली तुड़ाई है वो 45 से 50 दिन में शुरू हो जाती है और एक फल का जो वजन होता है 125 से लेकर 140 ग्राम तक होता है और इसकी जो फल सेटिंग होती है वो भी काफ़ी ही ज़्यादा अच्छी होती है। साथ ही ये जो किस्म है किसान भाई ये डीएम और पीएम रोगों के प्रति रोग प्रतिरोधी होती है। जो हमारी दूसरी वैरायटी है वो है वीएनआर की बाईस। इसकी पहली तुड़ाई पचास से साठ दिन में शुरू होती है। जो फल की लंबाई होती है पंद्रह से बीस सेमी होती है, चौड़ाई पाँच से छः सेमी होती है। वजन की बात करूँ तो एक फल का वजन 120 से 130 ग्राम तक होता है। उसके अलावा जो हमारी अगली वैरायटी है वो है नुनहेम्स की रुशान। इसकी पहले जो बुआई है वो गर्मी में दूसरी बरसात में की जाती है, यानी इस किस्म की आप बुआई जो है साल में दो बार कर सकते हैं। तुड़ाई जो है किसान भाइयों वो अन्य किस्मों के समय ही शुरू होती है। इसका जो पौधा होता है वो घना होता है। जो हमारी अगली वैरायटी है वो है नामधारी की एन एफ दस सौ चौबीस। किसान भाई इसकी जो पहली तुड़ाई है साठ से पैंसठ दिन में शुरू होती है। फल की लंबाई पच्चीस से तीस सेमी होती है और वजन जो होता है किसान भाइयों वो एक फल का 150 से 200 ग्राम तक होता है। जो हमारी पांचवी और आखिरी वैरायटी है वो है किसान भाइयों सेमिनीज की अभिषेक। पहली तुड़ाई पचास से साठ दिन में शुरू होती है। जो फल का किसान भाइयों वजन होता है वो लगभग 110 से किसान भाइयों 120 ग्राम तक होता है और जो फल की लंबाई होती है वो किसान भाइयों 20 से 26 सेमी तक होती है, मोटाई तीन दशमलव पाँच से लेकर के चार सेमी तक होती है। यानी जो किसान भाइयों सेमिनीज का अभिषेक का फल होता है इसका फल जो होता है वो ज़्यादा वजन होता है और एक बार जब तुड़ाई शुरू हो गई तो लगभग 120 दिन तक आप इससे लगातार तुड़ाई भी ले सकते हैं। अब बात करते हैं बीज दर और उपचार की। देखिए एक एकड़ खेती के लिए आपको दो किलो बीज की जरूरत होती है, लेकिन अगर आपका बीज हाइब्रिड है तब आपको छः सौ से सात सौ ग्राम बीज की जरूरत होती है। बीज उपचार के लिए लगभग 25 से 50 ppm आपको जिब्रेलिक एसिड लेना है और 25 ppm boron में किसान भाइयों आपको 24 घंटे के लिए भिगोना है। फिर बाद में किसान भाइयों छाया में हल्का सा सुखा करके ही बुआई करनी है। ध्यान दीजिए धूप में आप इसको बिल्कुल भी ना सुखाएं। अब बात करते हैं कि बुआई का सही तरीका क्या है। देखिए, करेला की जो बुआई है वो गर्मी के लिए फरवरी से मार्च तक की जाती है और बरसात के लिए जून जुलाई के मौसम में की जाती है। तो किसान भाइयों जो है आपको पौधे से पौधे की दूरी 45 सेंटीमीटर और लाइन से लाइन की दूरी डेढ़ मीटर रखते हुए बीज को ढाई से तीन सेंटीमीटर की गहराई में बोना है। और अगर पौधे की किसान भाई आप रोपाई कर रहे हैं तो रोपाई के बाद हल्की सिंचाई भी कर दीजिए। और अब बात आती है कि कौन सी खाद डालें। देखिए, बुआई के समय एक एकड़ में आपको 50 किलो डीएपी, 50 किलो यूरिया और 20 किलो पोटास लेना है। पोटास जो लेंगे ये एमओपी वाला पोटास होगा। डाल करके बुआई कर दीजिए। बुआई के 10 से 15 दिन बाद आपको एनपीके उन्नीस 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 लेकर के आना है। इसको किसान भाइयों आपको एक किलो लेना है और दो फिल्टर पानी मिला करके अपनी फसल में जो है उसे स्प्रे कर देना है। बुआई के 30 दिन की अवस्था पर जब फूल आने शुरू हो रहे हैं उस समय आपको एक एकड़ में 30 किलो यूरिया लेना है और 250 से 500 ग्राम सूक्ष्म पोषक तत्व मिला करके अपने खेत में डाल देना है। और समय समय पर जो आपको फफूंद नाशक का स्प्रे है उसको करते रहना है। जैसे ही कोई कीट और समस्या आती है उसका जो है निदान कीजिए। कौन से कीट लगते हैं, कौन से रोग लगते हैं, उसके बारे में हम आगे बात करने वाले हैं। अब बात आती है सिंचाई की। देखिए, बुआई के 10 दिन बाद हमें जो इसकी पहली सिंचाई करनी चाहिए। गर्मी के दिनों में 7 से 8 दिन के अंतराल पर सिंचाई कीजिए। करेला किसान भाइयों कुल जो है 8 से 9 सिंचाई की जरूरत पड़ती है, तो आप लगभग 9 से 10 दिन के अंतराल पर सिंचाई नियमित रूप से करें। फल जिस समय बन रहे हो, फूल बन रहे हो, उसमें सिंचाई बिल्कुल कोताही न करें। गर्मी में दोपहर में सिंचाई न करें, सुबह और शाम को सिंचाई करें। जो सिंचाई करें वो हल्की करें। और अब बात करते हैं खरपतवार नियंत्रण की। देखिए, पहली निराई गुणाई जो है आपको खरपतवार नियंत्रण यानी बुआई के लगभग 20 दिन की अवस्था पे कर देना चाहिए। जब आप पहले निराई गुड़ाई कर रहे हो तो जो आसपास मिट्टी उसको गोड़ लें और पौधे की जड़ों पर चढ़ा दें और दूसरी निराई गुड़ाई 40 दिन के बाद ही करें। ध्यान दीजिएगा, जड़ों पर आप मिट्टी नहीं चढ़ाते तो आपका जो पौधा है वो कमज़ोर हो जाता है और अगर आप जड़ों पर मिट्टी चढ़ा देते हैं तो आपका जो पौधा है उसको ताकत मिलती है। और अब बात करते हैं कि इसमें कौन से रोग लगते हैं। देखिए किसान भाइयों, पहला जो इसमें सबसे प्रमुख रोग है वो पत्तों पर सफ़ेद धब्बे। इसमें जो पत्तों पर किसान भाई ऊपरी सतह पर सफ़ेद धब्बे बन जाते हैं, उससे पौधे जो है पत्ता पहले सूखता है फिर पौधा सूख जाता है। इसके लिए आपको कार्बेंडाजिम का लगातार आठ दिन से दस दिन पर स्प्रे करेंगे तो ये समस्या नहीं आएगी। तो दूसरा रोग है वो पत्तों के निचले भाग पर धब्बे हो जाते हैं। इससे जो है किसान भाई मैंकोजेब की कमी से होता है, तो आप मैंकोजेब का जो है किसान भाई लगातार यहाँ पे स्प्रे करते रहें। और अब बात करते हैं कि इसमें कौन कौन से कीट लगते हैं और उन कीटों को हमें कैसे नियंत्रित करना है। सबसे प्रमुख जो कीट है वो है चेपा। यह जो किसान भाइयों कीट है ये रस चूस लेता है, जिससे जो पत्ते हैं सूख जाते हैं और बाद में किसान भाइयों वो खराब हो जाते हैं। इसका नियंत्रण के लिए आपको इमिडाक्लोप्रिड लेना है, जीरो दशमलव पाँच एम एल लेना है और पानी मिला करके स्प्रे करना है, तो ये समस्या दूर हो जाएगी। आप अपनी ज़रूरत के हिसाब से डोज को कम ज़्यादा भी कर सकते हैं। दूसरी जो सबसे बड़ी समस्या है वो है थ्रिप्स। थ्रिप्स के नियंत्रण के लिए आपको डिकोफॉल लेना है अठारह दशमलव पाँच एस सी और उसको ढाई एम एल लेकर के पानी मिला करके स्प्रे करना है। और जो किसान भी इसमें तीसरी जो कीट आता है वो है भुंडी। इसके कारण जो फूल और फल हैं इनके जो बहुत ज़्यादा नुकसान होता है क्योंकि ये फूल फल को ही खाती है। इसके नियंत्रण के लिए आपको मैलाथियान लेना है पचास ई को एक एम एल लेकर के पानी मिला करके स्प्रे करना है तो ये समस्या नहीं आएगी। तो किसान भाइयों, ये है किसान भाइयों फरवरी के महीने में सफल तरीका कि आप इससे karela ki kheti कर सकते हैं। इस विधि से आपको एक एकड़ खेती करने में पंद्रह से बीस हज़ार रुपये की लागत आएगी और अगर आप इस तरीके से सारी चीज़ें करते हैं तो आपको उत्पादन भी काफ़ी अच्छा देखने को मिलेगा। और अगर आपको मार्केट में अच्छा रेट मिल गया तो एक एकड़ में आप लगभग बीस हज़ार रुपये के आसपास लगा करके दो से ढाई लाख रुपये तक कमा सकते हैं। तो वीडियो को कैसा लगा कमेंट सेक्शन में जरूर लिखिएगा। चैनल पर पहली बार आए हैं सब्सक्राइब कर लीजिएगा। कोई सुझाव या शिकायत हो वो भी जरूर लिखिएगा और आप अगला कौन सा वीडियो देखना चाहते हैं उसके बारे में भी नीचे कमेंट कर दीजिएगा। तो मिलते हैं किसी एक और वीडियो के नए टॉपिक के साथ। वीडियो देखने के लिए किसान भाइयों आप सभी का तहे दिल से बहुत बहुत धन्यवाद।